आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज कहा कि राज्य में लौट रहे प्रवासी श्रमिकों को रोजगार देने समेत उन्हें सभी सुविधाएं मुहैया कराने सरकार प्रतिबद्ध है और इस दिशा में कार्य भी शुरू हो गए हैं। श्री चौहान ने उमरिया में पत्रकारों से कहा कि इसी क्रम में राज्य में मनरेगा के तहत तेजी से कार्य प्रारंभ किए गए हैं। उन्होंने कहा है कि कोरोना संकट से सभी जूझ रहे हैं और इसका मुकाबला हम सभी को मिलकर करना है। प्रदेश में ग्रामीणों को उनकी आबादी भूमि का मालिकाना हक देने के लिए स्वामित्व योजना शुरू की गई है। इस योजना के प्रथम वर्ष में राज्य के 10 जिलों का चयन किया गया है। बचे हुए जिले अगले वर्ष शामिल किए जाएंगे। पेश है एक रिपोर्ट।
सर्वेक्षण का काम भारतीय सर्वेक्षण विभाग द्वारा पंचायत एवं ग्रामीण विकास और राजस्व विभाग के माध्यम से किया जाएगा। योजना के तहत प्रथम वर्ष में प्रदेश के 10 जिलों का चयन पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर किया गया है। शेष बयालीस जिलों का सर्वे द्वितीय एवं तृतीय वर्ष में क्रमबद्ध आधार पर किया जाएगा। प्रथम चरण में शामिल 10 जिलों के 10,535 राजस्व गांव इस सर्वे में शामिल किए गए हैं। इन सभी राजस्व गांवों में सर्वे का कार्य तीन चरणों में होगा। ग्रामीण आबादी सर्वेक्षण योजना का मुख्य लक्ष्य ग्रामीण संपत्तियों का अधिकार अभिलेख तैयार करना और प्रत्येक संपत्ति मालिक को उसकी संपत्ति का स्वामित्व प्रदान करना है। अधिकार अभिलेख तैयार होने का लाभ यह होगा कि इससे संपत्तियों पर बैंक से ऋण लेना आसान हो जाएगा। संपत्तियों के पारिवारिक विभाजन और हस्तांतरण की प्रक्रिया सुगम होगी और पारिवारिक विवाद भी कम होंगे। इसका एक अन्य फायदा यह भी है कि इससे ग्राम पंचायतों को स्थानीय स्तर पर आय के साधन प्राप्त होंगे। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
कृषि मंत्री कमल पटेल ने कहा है कि प्रदेश में चना, मसूर, सरसों के उपार्जन की अंतिम तिथि बढ़ाई जाएगी। उन्होंने कहा है कि चना, मसूर, सरसों का उपार्जन विलंब से प्रारंभ होने से अंतिम तिथि बढ़ाए जाने का निर्णय लिया गया है। उन्होंने बताया कि कृषि विभाग से प्रस्ताव तैयार कर सरकार को भेजा गया है। शीघ्र ही किसानों के हित में निर्णय लिया जाकर अंतिम तिथि को बढ़ाया जाएगा। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान के पूर्व छात्रों ने कोरोना महामारी के संक्रमितों की जांच के लिए दुनिया का सबसे बड़ा टेस्टिंग लैब बनाने का निर्णय लिया है। आईआईटी एलुमनाई काउंसिल ने यह फैसला किया है कि वो मुंबई में कोरोना की जांच के लिए एक मेगा लैब बनाएगा, जिसके जरिए हर माह एक करोड़ लोगों का टेस्ट हो सकेगा। इसके लिए ग्लोबल पार्टनर्स की खोज की जा रही है। आईआईटी के करीब 1000 पूर्व छात्र दुनिया भर में अपने स्तर पर प्रयास कर इस महत्वाकांक्षी परियोजना को पूरा करने में लगे हैं।
उत्तर प्रदेश, राजस्थान और मध्य प्रदेश में टिड्डी दलों की सक्रियता पर नियंत्रण के लिए केंद्र सरकार ने हेलीकॉप्टर से कीटनाशकों के छिड़काव का निर्णय लिया है। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि सरकार इस समस्या को पूरी गंभीरता से ले रही है। ऊँचे पेड़ों और दुर्गम क्षेत्रों में कीटनाशकों के छिड़काव के लिए ड्रोन का उपयोग करने के साथ ही हेलीकॉप्टरों की सेवाएँ लेने की भी तैयारी की जा रही है। राज्यों के साथ मिलकर सभी आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं और उन्हें सलाह भी जारी की जा चुकी है। कृषि मंत्री की अध्यक्षता में गुरुवार को उच्च स्तरीय बैठक में टिड्डी नियंत्रण के उपायों की समीक्षा की गई। इस कीट के नियंत्रण के लिए 11 नियंत्रण कक्ष स्थापित कर विशेष दलों की तैनाती कर उनके साथ अतिरिक्त कर्मचारी भी लगाए गए हैं। सभी स्थानों पर किसानों की मदद से नियंत्रण दल तत्परता से कार्रवाई में जुटे हुए हैं। वहीं कटनी ज़िले में टिड्डी दल ने कल विजय राघवगढ़ क्षेत्र में उड़द मूंग की फ़सलों को काफ़ी नुकसान पहुँचाया है। प्रदेश में कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या साढ़े सात हज़ार तक पहुँच गई है, जबकि इनमें से चार हज़ार पचास लोग स्वस्थ हो चुके हैं। सबसे ज़्यादा संक्रमित इंदौर ज़िले में पिछले 24 घंटों के दौरान चौरासी नए मरीजों के मिलने से ज़िले में कोरोना प्रभावितों की संख्या तीन हज़ार तीन सौ चौवालीस हो गई है। वहीं कोविड 19 के कारण चार मरीजों की मौत के साथ ही अब तक 126 लोगों की मौत हो चुकी है। ज़िले में फ़िलहाल 1545 कोरोना संक्रमित मरीजों का विभिन्न अस्पतालों में उपचार जारी है। राजधानी भोपाल में कल 22 नए मरीजों का पता चला। मंदसौर में राहत भरी खबर यह है कि 29 कोरोना सैंपल की जाँच रिपोर्ट आज प्राप्त हुई, जिसमें सभी नेगेटिव हैं। मुंबई से अनूपपुर वापस लौटे दो व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। नीमच ज़िले में आज अभी नौ कोरोना जाँच सैंपल रिपोर्ट प्राप्त हुई है। इनमें से सात रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई हैं। ये सभी रिपोर्ट उम्मेदपुरा से हैं। धार ज़िले में तीन नए कोरोना पॉजिटिव मिलने के बाद इनकी संख्या बढ़कर 123 हो गई है। रेल मंत्रालय ने अपील की है कि गर्भवती महिलाएँ 10 साल से छोटे बच्चे, पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के लोग या जिनको पहले से ही कोई बीमारी हो, वे ज़रूरी होने पर ही रेल यात्रा करें। ये अपील यात्रा के दौरान हुई कुछ मौतों को लेकर की गई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मंदसौर ज़िले ने राष्ट्रीय कृत्रिम गर्भाधान कार्यक्रम में बीस हज़ार पशुओं की कृत्रिम गर्भाधान का लक्ष्य प्राप्त कर उपलब्धि हासिल कर ली। इसकी जानकारी केंद्रीय पशुपालन और डेयरी विभाग ने ट्वीट कर दी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज दिवंगत गृहस्थ संत दद्दाजी के प्रति श्रद्धांजलि अर्पित की। श्री चौहान, गृहमंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा, संगठन महामंत्री सुहास भगत और अन्य नेताओं ने कटनी में दद्दाजी के आश्रम पहुंचकर उनके प्रति श्रद्धांजलि अर्पित की। आगरमालवा कृषि उपज मंडी चौथे चरण की खरीदी एक जून से की जाएगी। इसके तहत आगरमालवा और बड़ौद विकासखंड की सभी ग्राम पंचायतों के किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए ग्राम पंचायतवार तिथि का निर्धारण कार्यक्रम मंडी द्वारा जारी किया गया है। नौतपे का आज पांचवां दिन है। मौसम विभाग ने आज प्रदेश के कई जिलों में तेज हवाओं के साथ बारिश की संभावना जताई है। इस BLLETIN में बस इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।